पंडित अनुराग गुरूजी, आज हम जानकारी देंगे कि तरंब केश्वर में महामृतुन जी का पूजन कैसे किया जाता है, इसमें कितना खर्चा आता है, इसके सुप दिन क्या होते हैं और इसकी पूजा कब करवानी चाहिए, सबसे प्रथम में महामृतुन जै के लिए आपको पूजन के एक दिन पहले तरंब केश्वर आना पड़ता है, उसके बाद में सबसे प्रथम में महामृतुन जै में प्रकार होते हैं, महामृतुन जै की एक पूजा होती है, प्लस महामृतुन जै का जप होता है, यदि दोनों साथ में करवाते हैं, तो उसमें आपक नमबर दिया गया है पंडित अनुराग गुरुजी का वहां से जाकर के संपर्क कर सकते हैं कितना खर्चा आएगा और इसके शुब दिल कौन से होते हैं ओम नमज शुवाय की